इस विडियो में हम देखेंगे कि RCC Boundary Wall में इस्तमाल होने वाले Pole Line Mold कैसे बनाये जाते हैं। विश्वास Welding Works, Manufacturer of Folding Wall Mold and Making Mold as per Design, Plot No. 36, VEGADY, GIDC, Jam Kandorna Road, Dhorajee, Rajkot अधिक जानकारी के लिए डायल करें 99742-47244 और 99795-54052 सबसे पहले हमें 115 फीट लंबी जगे के बीच में एक निशान लगाना है। हमें इस निशान के दोनों सिरों पर गड़े बनाने होंगे जिसमें हम बेस पोल को असेंबल करेंगे। लेवलर की मदद से सही लेवल चेक करना होता है। इसके बाद बेस से 42 इंच की दूरी रखते हुए सभी बेस पोल लगाते जाएंगे। 16.5 फीट लंबी बेस प्लेट को बेस पर रखेंगे। दूसरी प्लेटों को रखने के बाद सभी प्लेट को एक दूसरे से वेल्ड करेंगे। अब प्लेट के बीच में एक पार्टेशन वेल्ड करेंगे। पोल मोल्ड की दोनों वॉल को बोल्ड की मदद से फिट करेंगे। हमें जितनी लंबाई के पोल चाहिए इस हिसाब से डिवाइडर प्लेट को फ्रन्ट साइट से इंस्टॉल करना होगा। उसके बाद डिवाइडर प्लेट की ऊपर सपोर्ट एंगल बोल्ड की मदद से फिट करेंगे। पोल की लंबाई 5 फीट से 14 फीट तक की हो सकती है। सभी मोल तयार हो जाने के बाद फ्रन्ट साइट पर सपोर्ट बार वेल्ड करेंगे। और ठीक उसके पास दो हेड़ पोल असेंबल करेंगे। हेड़ पोल पर टाइटनिंग स्क्रूव वेल्ड करेंगे जिस पर तार प्लेट रहेंगे। वही दूसरी ओर बैक साइड पर भी सपोर्ट बार वेल्ड करेंगे। और आगे की तरह यहाँ पर भी दो हेड़ पोल असेंबल करेंगे। लेकिन तार प्लेट को सीधा पोल से वेल्ड कर देंगे। दोनों लाइन तैयार हो जाने के बाद वायर को वायर प्लेट के होते हुए सभी मोल्ड में रखेंगे और टाइटनिंग पिन से वायर को फिक्स करेंगे। दूसरी ओर भी टाइटनिंग पिन से वायर को फिक्स करेंगे। वायर को टाइटनिंग स्क्रू की मदद से टाइट करेंगे। इसके बाद पोल मोल्ड पर वायब्रेटर इंस्टॉल करेंगे। तैयार की हुई कॉंक्रीट को ट्रॉली में भरकर पोल मोल्ड की अंदर डालेंगे। वायब्रेटर से कॉंक्रीट को सभी जगे फैला देंगे। इस प्रक्रिया को सभी बॉक्स में दोराएंगे और सूखने के लिए छोर देंगे। सूखने के बार डिवाइडर प्लेट के उपर लगी सपोर्ट एंगल को हटा देंगे। दोनों डिवाइडर प्लेट को करीब करना होगा। जिससे प्लेट से जुड़े वायर को काटा जा सके। वायर कटने के बाद दोनों प्लेट को हटा दीजे। उसके बाद साइड बॉल को भी आटा दीजे अब आसानी से एक एक करके कॉंक्रीट पोल को निकालिए खुबसूरत, मस्बूत और जल्दी तयार होने वाली RCC Boundary Wall और हाँ आप वाइब्रेटर को बेस प्लेट के नीचे भी इंस्टॉल कर सकते हैं और टाइटनिंग स्क्रू की जगा आप हाइड्रॉलिक का भी इस्तमाल कर सकते हैं विश्वास Welding Works, मैनुफाक्ट्र और फोल्डिंग बॉल, मोल्ड और मेकिंग मोल्ड अस पर द्रॉइंग अधिक जानकारी के लिए डाइल करें 99742-4724 और 99795-54052